दोस्तों नमस्कार। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए कि ये दैनिक भास्कर का न्यूज़ है, ठीक है। तो अभी क्या हुआ है दोस्तों, एक बहुत बड़ी न्यूज़ सामने निकल कर आ रही है कि अभी देखिए चूँकि जो shinde की पार्टी थी दोस्तों, किसकी पार्टी थी shinde, अब जानते हैं कि, कि shiv Sena का पार्टी के जो मेन कर्ता धर्ता हैं कौन है, आपका उद्धव ठाकरे जी हैं। और उद्धव ठाकरे के बाद अगर किसी ने उसको चैलेंज किया तो वो कौन थे, shinde, ठीक है, जिसका नाम है एकनाथ शिंदे, जो क्या है वहाँ के सीएम है, कहाँ के, महाराष्ट्र के। तो महाविकास अघाड़ी का सरकार चल रही है दोस्तों, उसी बीच में जान सकते हैं कि जो राजनीतिक पार्टियाँ थी वहाँ पास उठक बैठक चली। इसके बाद जान सकते हैं कि इसके बाद उनकी जो सत्ता थी चले गई, ठीक है। तो महाविकास अघाड़ी किसके साथ सरकार बनाया था, कांग्रेस पार्टी के साथ, और जो शिवसेना है ये दोनों मिलकर एक सरकार बनाए थे, ठीक है। तो जिसे महाविकास अघाड़ी सरकार बोला जाता था। इसके बाद से दोस्तों देखिएगा कि यहाँ पास बहुत सारे चैलेंज आए, कहाँ आपका बोल सकते हैं कि महाराष्ट्र में, ठीक है। तो सिर्फ महाराष्ट्र में का जो जितना भी पार्टी थे वहाँ पास, ठीक है, तो सबका यहाँ बीजेपी भी था। तो बीजेपी के साथ फिर एकनाथ शिंदे ने मिलकर शिवसेना के, के जो भी वहाँ पास सदस्य थे विधानसभा के, कुछ को उसने अपने पार्टी में मिला लिया। उसके पार्टी में मिलाने के बाद जो एक तिहाई होता है, वन थर्ड से अधिक लोगों को वो अपने पक्ष में ले लिया और इसके साथ बीजेपी के साथ गठबंधन की सरकार बना ली, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ दोस्तों, उद्धव ठाकरे की जो सरकार थी वो नीचे गिर गई और लास्ट में फिर उसको क्या देना पड़ा, इस्तीफा देना पड़ा। जिसके बाद क्या है दोस्तों, घमासान हुआ। जान सकते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी एक दूसरे से बात करती है, ठीक है, किस अंदाज में बात करती है। संजय राउत हो गया, इसके बाद एकनाथ शिंदे हो गए, इसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों उद्धव सर और ठाकरे हो गए। तो इसके बाद देखिए कि उद्धव ठाकरे ने और shinde के बीच में मतभेद हो गए। अब जाहिर सी बात है ऐसा होना ही चाहिए। तो एकनाथ शिंदे ने क्या किया कि अपनी पार्टी के चिन्ह के लिए चुनाव आयोग से, चुनाव आयोग में चले गए कि मुझे चाहिए, ठीक है। चुनाव आयोग में इसके बाद ने shinde गुट को shiv Sena के जो धनुष बाण का जो चिन्ह है दोस्तों, उसको ऑफिशियल तरीके से रिकग्नाइज कर दिया है। तो अब यहाँ पर देख सक-, देख सकते हैं कि हुआ क्या, तो यहाँ पर से आर्टिकल पढ़िए आप। चुनाव आयोग ने shinde गुट को असली शिवसेना मानते हुए पार्टी का नाम और सिंबल इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी है। आयोग ने पाया कि शिवसेना का मौजूदा संविधान अलोकतांत्रिक है, ठीक है, और उद्धव ठाकरे गुट ने चुनाव कराए बिना अपने लोगों को पदाधिकारी बनाया है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने चुनाव आयोग के फैसलों को लोकतंत्र की जीत बताया। वहीं उद्धव ठाकरे ने कहा कि चुनाव आयोग को सुप्रीम कोर्ट से पहले फैसला नहीं देना चाहिए। अगर विधायकों और सांसदों की संख्या के आधार पर पार्टी का अस्तित्व तय किया जाता है तो कोई भी पूंजीपति विधायक और सांसद खरीदकर सीएम बन सकता है। उन्होंने चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने की भी बात कही।
तो जान सकते हैं कि पार्टी किसका था, सभी को पता है कि उधर उद्धव ठाकरे है, उनका पार्टी है शिवसेना, ठीक है। लेकिन उसका पार्टी के जो है दोस्तों सिंबल है या फिर बोल सकते हैं प्रतीक चिन्ह है, वो अब ऑफिशियल रूप से किसके पास जाने वाला है, शिंदे गुट के पास, ठीक है। और शिंदे गुट क्या बोलता है कि असली शिवसेना शिंदे गुट वाले हैं, एकनाथ शिंदे जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं, उनका जो गुट बना है दोस्तों, क्योंकि आधा उसके जो विधायक हैं वो शिंदे गुट तरफ हैं, तो इन विधायकों का का जो मानना है दोस्तों कि शिंदे गुट ही असली शिवसेना के मेंबर हैं। तो अब इसमें चुनाव आयोग भी बीच में शामिल हो गया। चुनाव आयोग बोला कि भाई किसका है, तो चुनाव आयोग ने वहाँ डिसीजन लिया। इसके बाद शिंदे गुट को असली शिवसेना माना है और उसको अपन शिवसेना का जो प्रतीक चिन्ह है धनुष बाण, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए, ये जो प्रतीक चिन्ह है दोस्तों शिवसेना का, ये देखिए इसको किसको माना है, एकनाथ शिंदे का, कि यही पार्टी का नाम और इस्तेमाल कर सकता है इस प्रतीक चिन्ह को। वहीं उद्धव ठाकरे का मानना है कि सुप्रीम कोर्ट इस आदेश को रद्द कर देगा और सोलह विधायकों को अयोग्य घोषित कर दिया गया जाएगा। उद्धव ठाकरे गुट के शिवसेना सांसद संजय राउत ने चुनाव आयोग के फैसलों को लोकतंत्र की हत्या बताया। राउत ने कहा, देश में सरकार की दादागिरी चल रही है। राउत ने ट्वीट किया कि इसकी स्क्रिप्ट पहले से तैयार थी, देश तानाशाही की ओर बढ़ रही है। सुप्रीम कोर्ट की जो जस्टिस है डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली जो संवैधानिक बेंच बना है, जिसमें शिवसेना पर शिंदे गुट के दावे को लेकर चुनाव आयोग की कार्रवाई पर लगी रोक को हटा दी थी। कोर्ट ने पिछले साल सत्ताईस सितंबर को अपने आदेश में कहा था कि आयोग शिवसेना के चुनाव चिन्ह पर फैसला कर सकता है। तो चुनाव आयोग ने शिंदे गुट को शिवसेना का नाम और पार्टी सिंबल इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी है। तो आप बोल सकते हैं कि जो शिवसेना का आधिपत्य दोस्तों अब जाने वाला है किसके पास, शिंदे गुट के पास। तो सुप्रीम कोर्ट इस आदेश को देखा दोस्तों, अब सही ठहराएगा कि गलत करेगा तो मुझे नहीं पता, लेकिन आप जान सकते हैं कि जब यहाँ से हो गया है, जो शिवसेना का जो गुट है दोस्तों दो गुट में बटा है, जानते हैं कि एक शिंदे का गुट है और दूसरा उद्धव ठाकरे गुट है। लेकिन अभी जो वर्तमान में सरकार है वो एकनाथ शिंदे के गुट की तरफ है, ठीक है। जो इसका धनुष और तीर के जो निशान है दोस्तों, ये इसका शिवसेना का पार्टी का चिन्ह का निशान है और इसका इस्तेमाल करने के जो है आधिकारिक रूप से इनको मिल गया है एकनाथ शिंदे जी को। तो ये बहुत बड़ा मसला है, आप जान सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए बहुत सारे हेडलाइन आपको देखने को मिल जाएगा। तो उद्धव से छीना शिवसेना का नाम और तीर कमान, चुनाव आयोग में शिंदे की गुट की बड़ी जीत। महाराष्ट्र की राजनीति में लंबे समय से उठापटक जारी है। शिवसेना का नाम और पार्टी का निशान तीर कमान उद्धव ठाकरे से छिन गया है, क्योंकि चुनाव आयोग ने एकनाथ शिंदे गुट पार्टी का नाम शिवसेना और पार्टी का चुनाव चिन्ह तीर कमान सौंप दिया है। तो ये रहा देखिए दोस्तों कि देश की जो राजनीति है उसमें संजय राउत जो का है सांसद हैं, ठीक है, और शिवसेना से।
उनका मानना है कि ये लोकतंत्र की हत्या है, देश की राजनीति में लोकतंत्र की हत्या है, ठीक है। तो ऐसा तो है दोस्तों, हमारे देश में कुछ इस तरह का होता है, ठीक है। और जो उद्धव ठाकरे के जो नेता हैं, उद्धव गुट के जो नेता हैं, उनका लीडर्स का मानना है कि जो हम इस फैसले की निंदा करते हैं और ये गलत है, ठीक है। और चुनाव आयोग ने इसमें जल्दबाजी से फैसला लिया गया है। अब यहाँ देखिए कि इस दफ़ा चुनाव आयोग ने फैसला सुनाया है, शिवसेना शिंदे गुट की हो गई है। निर्वाचन आयोग ने शिंदे गुट को असली शिवसेना का कंट्रोल बताया है। अपने 28 पेज के फैसले पर निर्वाचन आयोग ने कहा कि विधानमंडल के सदस्य ने ने से संग, लेकर संगठन तक में बहुमत शिंदे गुट के ही पास दिखा। आयोग के सामने दोनों पक्षों ने अपने अपने दावे और पुष्टि की और दस्तावेज भी प्रस्तुत किए, लेकिन चुनाव आयोग ने शिंदे गुट को सही पाया। एकनाथ शिंदे गुट के पास एकीकृत सेना के टिकट पर जीत कर आए कुल 25 जो विजयी विधायक में से 40 आमदार विधायक हैं, ठीक है। पार्टी में कुल सैंतालीस हज़ार बयासी हज़ार चार सौ चालीस वोटों में से छिहत्तर फीसदी यानी छत्तीस लाख, दोस्तों यही आपका सैंतालीस लाख की गलती से बोल दिया था, ठीक है। तो यहाँ देखिए छत्तीस लाख संतावन हज़ार तीन सौ सत्ताईस वोटों के दस्तावेज शिंदे गुट ने अपने पक्ष में पेश कर दिए हैं। उद्धव ठाकरे गुट ने शिवसेना पर पारिवारिक विरासत के साथ ही राजनीतिक विरासत का दावा करते हुए पंद्रह विधायकों और कुल सैंतालीस लाख बयासी हज़ार चार सौ चालीस वोट में से सिर्फ ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार एक सौ तेरह वोटों का ही दस्तावेज सबूत पेश कर पाए थे, यानी कुल तेईस दशमलव पाँच फीसदी वोट ही ठाकरे गुट के पास थे। शिवसेना के कुल पचपन आमदार यानी विधायकों में से पंद्रह का समर्थन ठाकरे गुट के पास था। दरअसल आप जान सकते हैं कि पिछले साल जून में एकनाथ शिंदे ने तख्ता पलट किया था, तो पार्टी में दो गुट में उभर के आए थे, ठीक है, एक उद्धव ठाकरे गुट और एक शिंदे गुट, है ना। तो इसके बाद एकनाथ शिंदे को क्या बनाया गया, चीफ मिनिस्टर बनाया गया और देवेंद्र फडणवीस क्या बन गए, डिप्टी सीएम बन गए या फिर उप मुख्यमंत्री बन गए, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों दोनों के बीच असली अब इस तरह से कुछ चल रहा है। तो देखिए दोस्तों चुनाव आयोग का जो फैसला है शुक्रवार को आया था। हालांकि इस फैसले से जहां शिंदे गुट में जश्न का माहौल है, तो वहीं जो उद्धव ठाकरे के गुट के लिए बड़ा झटका है। चुनाव आयोग के इस फैसले के बाद उद्धव गुट के नेताओं ने कहा कि हमें पहले ही इस आदेश का अंदेशा था कि मतलब ऐसा हो सकता है। तो दोस्तों इस बारे में आपका क्या कहना है comment करके बताइए। तो मुझे तो मैं इसके बारे में क्या रखूं, ठीक है, आप ही बताइए comment करके। तो चलिए मैं वीडियो कहीं पर एंड करता हूँ। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच, और वीडियो में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, ताकि नए कंटेंट आपको मिलता रहे।